ओम शांति। आज आपका सत्तरवें दिन का वरदान। बाबा हमें याद दिलाते हैं आज के वरदान में परमात्मा बताते हैं कि जैसे चंद्रमा की कलाएँ, सोलह कलाएँ संपूर्ण होती हैं, बिल्कुल पूरा मून, फुल मून जिसको कहें, या आप कहें कि पूर्ण चंद्रमा, जैसे कि दिखाया जाता है देवी देवताओं के पीछे एक सफ़ेद रंग का चंद्रमा स्वरूप का एक हेलो दिखाते हैं, एक प्रकाश दिखाते हैं। वो उस चीज़ की निशानी है कि आपके अंदर सारी जो कलाएँ परमात्मा ने भरी थी वो फिर से भर चुकी हैं। लेकिन कलयुग के अंत तक आते आते वो कलाएँ घटती जाती हैं। आपका वो जो चंद्रमा की जो सफ़ेद जो प्रकाश होता है वो घटते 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 काला होना शुरू हो जाता है, अमावस्या टाइप बन जाता है। कहने का तात्पर्य यह है कि हमारे अंदर अवगुण भरते जाते हैं, हमारे अंदर क्रोध, अहंकार, ईर्ष्या, द्वेष, नफरत भरते जाता है। तो वो चंद्रमाई जो रौनक थी, जो प्रकाश था, वो घट जाता है और पवित्रता बिल्कुल कम हो जाती है। तो हमारे अंदर जो कलाएँ, बोलने की कला, देखने की कला, उठने बैठने की कला और उसे संबंध में आने की कला भी बहुत ही गंदी और बहुत ही अपवित्र और उसमें भी कालापन, खोट आ जाता है। तो परमात्मा आज हमें उस चीज़ की याद दिलाते हैं कि हमें कैसा बनना है फिर से। तो आइए देखें बाबा कहते क्या हैं आज। बाबा कहते हैं संगम युग पर, ये युग जहाँ पर हम अपवित्र पतित आत्माओं का परमपिता परमात्मा सर्व के पतित पावन, पतितों को पावन बनाने वाले, अपवित्र आत्माओं को पवित्र बनाने वाले, जिनका मन मैला हो गया है उनके मन को धोने वाले परमपिता परमात्मा, इस कलयुग और सतयुग के बीच के गुप्त युग में आकर के हमें गुप्त तरीके से आत्मिक ज्ञान, आत्मिक योग, परमात्मा से जुड़ना कैसा, शक्तियाँ कैसे भरना, वो सब सिखाते हैं। तो बाबा कहते हैं संगम युग पर हर कर्म कला के रूप में करने वाले। आज इंसान के अंदर बोलने की कला, देखने की कला, ये सारी चीज़ें ज़रूर होंगी, हम एक्टर एक्ट्रेस को भी देखते हैं ना पर्दे पर, लेकिन बोलने का ढंग, सोचने का ढंग क्या पवित्र है, इस चीज़ के ऊपर परमात्मा हमें इशारा करते हैं। तो संगम युग पर हर कर्म कला के रूप में करने वाले सोलह कला संपन्न भवा। सोलह कलाएं कब होंगी, कौन सी कौन सी कलाएं को देखते हैं हम। बाबा कहते हैं संगम युग विशेष कर्म रूपी कला दिखाने का युग है। हर एक को कोई ना कोई गिफ्ट परमात्मा ने दिया हुआ है। किसी को बोलने की कला है, किसी को लीडरशिप की कला है, है ना, औरों को आगे बढ़ाने की कला, किसी को सिखाने की कला, टीचिंग की कला भी होती है, टैलेंट होता है, ये सारी चीज़ें। किसी को आर्ट में, किसी को म्यूज़िक में, किसी को किसी ना किसी तरीके से कला दी हुई है। रेस्ट करने की भी कला होती है, कुछ लोग तो रेस्ट में भी टेंशन कर रहे होते हैं, तो आराम करने की भी कला होती है, किस तरीके से आप आराम करते हो, हर चीज़ की एक कला है।
खाने की भी कला होती है, किस प्रकार से आप खाते हो। तो परमात्मा कहते हैं संगम युग विशेष कर्म रूपी कला दिखाने का युग है, है ना। तो अगर आप किसी को देख रहे हो कि वो बहुत ज़्यादा प्लेट भर करके खा रहा है, लोभ में खा रहा है, तो आप बोलो कैसा इंसान है, तो उसमें आपको कला नहीं दिखाई देगी। खाना तो हर कोई खाता है, लेकिन खाने का तरीका भी होता है, उसमें खुद एक तहजीब होती है, एक तरीका होता है। परमात्मा कहते हैं जिनका हर कर्म कला के रूप में होता है, उनके हर कर्म का व गुणों का गायन होता है। जो आत्माएं बहुत अच्छे तरीके से परमात्मा के रॉयल तरीके से रहती, रहन सहन ऊंचा होता है। इंसान तो हो सकता है एक राजा के घर में पैदा हो, लेकिन उसके बोल चाल हाव भाव रॉयल ना हो, हो सकता है कि नहीं। लेकिन परमात्मा कहते हैं मेरी शरण में आने के बाद में, मेरे से मेडिटेशन सीखने के बाद में, मेरे से आकर के ज्ञान उठाने के बाद में, मैं जब आपको याद दिलाता हूँ कि आप एक दिव्य आत्मा थे कई जन्म पहले और अंतिम जन्म में आके आप काले बन गए, आपके अंदर वो जो चंद्रमा की जो कलाएं थी वो काली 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 होती गई। अब मेरे से योग लगा के आप संपूर्ण चंद्रमा, अमावस्या से आप संपूर्ण चंद्रमा पूर्णिमा की तरफ आप बढ़ रहे हो, कंप्लीट फुल मून। तो परमात्मा कहते हैं आपके अंदर वैसी कलाएं भी फुल मून जैसी पवित्र संपूर्ण पूर्णिमा जैसे भर जाएंगी। तो सोलह कला संपन्न अर्थात हर चलन संपूर्ण कला के रूप में दिखाई दे, यही संपूर्ण स्टेज की निशानी है कि बोलने की कला, रहन सहन की कला, आपस में संबंध में आने की कला, निर्णय लेने की, सारी चीज़ों के अंदर आपके अंदर क्या एक तहजीब, एक तरीका हो, एक स्वच्छ व्यवहार हो, कलाओं के अनुसार करें आप। हबड़ तबड़ में करा हुआ काम कला अनुसार नहीं होता है, तो वो कलाहीन होता है। जैसे साकार के, साकार मतलब जैसे हमारे प्रजापिता ब्रह्मा कुमारी इसके जो फाउंडिंग फादर प्रजापिता ब्रह्मा या एडम कहें आप, उनको परमात्मा ने जब पवित्रता की रोशनी प्रकाश देना शुरू किया तो उनके अंदर एक तहजीब, चलन, चाल चलन सब कुछ उनका पवित्र होना शुरू हुआ, रॉयल होना शुरू हुआ। तो परमात्मा कहते हैं जैसे साकार में, साकार के बोलने, चलने, उठने, बैठने सभी में विशेषता दिखी। बाबा कैसे उठते थे, कैसे बैठते थे। कुछ रॉयल लोग भी कहते थे कि आप तो आपका उठना बैठना बातचीत करना तो हम राजाओं से भी ऊंचा है। ये उनको लोग विशेषताएं दे करके उनकी महिमा करते थे। तो वैसे ही परमपिता परमात्मा कहते हैं हमारे अंदर भी वो आना चाहिए, कलाएं आने चाहिए। ये नहीं कि आपने झटके से उठे, झटके से बैठे, ऊंची आवाज़ में बोले, है ना, और खुसर फुसर किया इधर, ये कलाएं नहीं हैं, ये एक असुरी गुण अवगुण हैं जिनको हमें गुणों में परिवर्तन करना है। तो बाबा कहते हैं उठने बैठने की कला, देखने की कला, आप चोरी छुपे देख रहे हैं लोगों को क्या हो रहा है है ना, किसी को आप गंदी नज़रों से देख रहे हैं, ये कलाएं पवित्र कलाएं नहीं हैं। अगर आपके अंदर सत्यता है तो आप आंखों में आंखें मिला करके देखेंगे, क्योंकि आपके अंदर झूठ नहीं है, पाप नहीं है, तो भी एक कला हो गई है। चलने की कला, चलते समय भी बिल्कुल हबड़ तबड़ में चलना, है ना, टेढ़ा मेढ़ा चलना, ये भी चलने की कला नहीं। आहिस्ते आराम से चलना, सीधा होकर के चलना, बिल्कुल बिल्कुल सत्य मार्ग में चलने वाली आत्मा कैसे चलेगी। और झूठ में जो चलते हैं उनके कंधे झुके रहते हैं, इधर उधर देखते रहते हैं, गर्दन झुकी रहती है, तो वो चलने की कला भी होती है। तो देखने की कला, चलने की कला थी किसमें? प्रजापिता ब्रह्मा में। सभी में न्यारापन और विशेषता थी, दुनिया की तौर तरीकों से न्यारे, बिल्कुल अलग थे वो, बिल्कुल पवित्र थे, देख के लगता था ये फरिश्ते लोग हैं। तो ऐसे फॉलो फादर कर, किसको फॉलो करना है? ऐसे प्रजापिता ब्रह्मा जो फाउंडिंग फादर है उनको फॉलो कर सोलह कला संपन्न बनो, उनको कॉपी करना है। किसी को बोलते हैं ना, कोई एग्जाम्पल बनता है इंसान तो उसको कॉपी किया जाए। जैसे कई लोग एक्टर एक्ट्रेस को कॉपी करते हैं, लेकिन उसके अंदर डायलॉग भी होते हैं जिसमें पवित्रता नहीं होती है। लेकिन परमात्मा कहते हैं कि प्रजापिता ब्रह्मा को मैंने अपनी आंखों के अनुसार, अपने अनुसार उनको मैंने रचा, उनको ज्ञान दिया, उनको सूझबूझ दी, तो उनको फॉलो करो, तो आप समझ जाओगे कि भगवान चाहते क्या हैं आपसे। तो आज इस वरदान के साथ में प्रजापिता ब्रह्मा कुमारीज में आप आकर के सीखें इस कला को, सोलह कलाओं को, और मुझे यहाँ पर इजाज़त दें। ओम शांति।